ठीक है जी, अभी स्टार्ट करते हैं और इस लेक्चर में हम जो चीज़ देखने वाले हैं that is loops और उसके आगे डिफरेंट किस्म के जो loops होते हैं जो हमने कल भी पढ़ा था वाइल loops और फॉर loops, और एक दिन का मैंने आपको टाइम इसी वजह से दिया था ताकि आप उनको ऑब्जॉर्व कर सकें। अब इस लेक्चर में हम देखेंगे नेस्टेड फॉर loops या नेस्टेड वाइल loops या nested loops क्या होते हैं। ठीक है, नेस्ट क्या होता है और nested loops क्या होते हैं, इसके बारे में हम पढ़ते हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ, होपफुली आपको स्क्रीन नजर आ रही होगी। और मेरी रिक्वेस्ट आप सभी से यही है, जो जूम में बैठे हुए हैं वो प्लीज़ अपना कैमरा ऑन रखें, और जो वैसे बैठे हुए हैं वो थोड़ा एक्टिव होकर टेक छोड़ के बैठे ताकि आपको चीज़ों की समझ आए। ठीक है, हम यहाँ पे जीरो नाइन में इसको करता हूँ, इसको कहते हैं nested loops. Nested loops क्या होते हैं हम इनके बारे में देखेंगे और इनको रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, कल हमने फॉर लूप देखा था, वाइल लूप देखा था, और कुछ इस तरीके से आपको दोनों नजर आते हैं। फॉर लूप में हमने ये वाला इस तरीके से बिरयानी और ये सारा कुछ लिखा था और उसके बाद हमने इसको प्रिंट किया था, राइट। ये कल का लेक्चर था हमारा, या इससे पिछला लेक्चर आप कह लें। आज हमने देखनी है nested loop. Nested loops क्या होते हैं? एक लूप के अंदर लूप, समझ रहे हैं? इसकी मिसाल मैं ऐसे देता हूं, आपकी जीन्स की जो पेंट होती है, जिसे जीन्स ही बोला जाता है बेसिकली, उसके अंदर दो सामने पॉकेट्स होती हैं, दो पीछे होती हैं, ऐसा ही है, होती है ना। फिर राइट साइड वाली पॉकेट में एक नेस्टेड पॉकेट होती है, उस पॉकेट के अंदर पॉकेट। तो इसी तरीके से loops के जब अंदर लूप चलेंगे उसे हम नेस्टेड लूप बोलेंगे। ठीक है, अब सबसे पहला जो है हम नेस्टेड लूप की एग्जांपल देख लेते हैं कि नेस्टेड लूप होता क्या है। Nested loop is a loop which is within another loop. ठीक है, और ये multi-dimensional data structures वगैरह के लिए इसको परफॉर्म किया जाता है। अब हम अगर पहली एग्जांपल देखें नेस्टेड लूप की, तो नेस्टेड फॉर loops हम देखते हैं, लूप के अंदर लूप बेसिकली। तो यहाँ पे मैं पहले कलर्स की एक लिस्ट बनाता हूँ। कलर्स को हम लिखते हैं, फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिखता हूँ रेड कॉमा, और मैं इसको लिखता हूँ वाइट कॉमा और ब्लू कर देता हूँ। ठीक है, बल्कि रेड ग्रीन ब्लू कर देता हूँ क्योंकि ये हमारे कंप्यूटर विजन के अंदर भी ये चीज आएगी। आरजीबी से बोला जाता है अगर किसी को नहीं पता, रेड ग्रीन ब्लू, इन तीन कलर से मिलके बाकी कलर्स जो हैं वो बनते हैं। दूसरी चीज हम लिखते हैं आइटम्स। आइटम्स के अंदर हम लिखते हैं जी, फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूँ बुक कॉमा से फॉर एग्जांपल पेन कॉमा से फॉर एग्जांपल मैं लिख देता हूँ यहाँ पे copy. I mean just wrote three things. अब नोट, यहाँ पे तीन चीजें हमारे पास आ गई हैं जनाब कलर्स के अंदर, और तीन आ गई हैं हमारे पास आइटम्स के अंदर। अब मैं आपको इसका नेस्टेड लूप बना के दिखाने लगा हूं। For colours, for colour in colours इसके अंदर, and then we will write for item in items. ठीक है, इन दोनों को चलाओ और यहाँ पे प्रिंट करो। हमारे पास पहले करना है जी कलर को, कॉमा आइटम को। This is an example of nested loop. ठीक है, अब बड़े आसानी से आपको समझ आ जाएगी। अब आपको क्या लगता है ये किस तरीके से प्रिंट होगी?
सबसे पहले एक कलर को लेगा, ये कहां पे लेगा, कलर्स में से एक कलर को ये अपने पास प्रिंट कर देगा, ठीक है। फिर हमने बोला है कि फिर करो आइटम को आइटम्स में से, यानी कि एक कलर आएगा एक आइटम आएगी। इसको मैं प्रिंट करता हूं, then you can see here, सबसे पहले हमारे पास एक आइटम आ रही है, फिर कलर आ रहा है, फिर आइटम आ रही है, like this. Let me show you, आपको आसान नजर आ जाएगा। यहाँ पे red book, red pen, red copy, फिर green book, green pen, green copy, फिर blue book, blue pen, blue copy. यानी कि मैं अब मैथमेटिक्स में अगर आपको समझाऊं, इन दोनों लिस्ट की प्रोडक्ट हमारे पास आ रही है। रेड का हर किसी के साथ रिलेशन, ग्रीन का हर किसी के साथ रिलेशन, एंड देन ब्लू का हर किसी के साथ रिलेशन। रिलेशन से मुराद कि जब हम इन दोनों को लिखते हैं तो उनकी कौन सी हमारे पास एक प्रोडक्ट आती है। प्रोडक्ट कहते हैं दो चीजों के मजमुए को जब उन्हें हम मल्टीप्लाई करते हैं बेसिकली। अच्छा, यहाँ पे मैं आपको अब इसको ड्रॉ करके दिखाता हूँ ताकि आपको समझ आ जाए कि ये किस तरीके से बनता है। सबसे पहले आप एक कलर को लेते हैं तो for loop colour in colours, एक हमने ले लिया कलर रेड, ठीक है। फिर हमने बोला for items, item in items, तो हम पहली बुक वाली आइटम ले लेते हैं यहाँ पे बुक, तो ये इसके साथ कॉम्बिनेशन करेगी, फिर दूसरी आइटम आ जाएगी, फिर तीसरी आइटम आ जाएगी, फिर ग्रीन पहली वाली आइटम के साथ, फिर ग्रीन दूसरी वाली आइटम के साथ, फिर ग्रीन तीसरी वाली आइटम के साथ, and so on so forth. तो इस तरीके से हर एक कलर हर एक आइटम के साथ प्रिंट होगा, because we are writing them in a format कि जहां पे हमारे पास एट द एंड प्रिंट इस तरीके से आए। अगर मैं इसको प्रिंट कर दूं आइटम कॉमा कलर करूं तो क्या होगा, तो क्या होगा जी? अगर मैं इसको प्रिंट करता हूं, लेट्स सी, अब हमारे पास क्या हो रहा है, book red, pen red, copy red. अब ये तीन चीजें पहले आ रही हैं और फिर हर किसी का इनके साथ कॉम्बिनेशन बन रहा है, ठीक है। अब हमने उसको रिवर्स कर दिया। So you can actually do this kind of nested for loops for many things, और ज्यादातर ये मल्टी डायमेंशनल डेटा के लिए यूज किए जाते हैं। मल्टी डायमेंशनल डेटा क्या होता है, डेटा क्या होता है, इसको बड़ी डिटेल में हम देखेंगे अपने कल वाले लेक्चर से ऑनवर्ड, बट फॉर नाउ ये इस तरीके से हमारे पास नेस्टेड फॉर लूप होता है, यानी कि ये एक लूप था उसके अंदर ये दूसरा लूप है। यहां तक समझ आ गई नेस्टेड फॉर लूप की, कि एक लूप है उसके अंदर अगर दूसरा लूप आ जाए वो हमारे पास नेस्टेड फॉर लूप या नेस्टेड लूप हो जाता है। अगर मैं इसी तरीके से नेस्टेड वाइल लूप बनाना चाहूं तो मैं क्या करूंगा, वाइल लूप के लिए सिंपली आप क्या करते हैं, मैं आपको यहां पे लिख के दिखाता हूं। I is equal to zero हम करते हैं और हम यहां पे सॉरी जीरो, और हम यहाँ पे यहीं पे मैं आपको एक और चीज बता देता हूं कि हम यहाँ पे वाइल यहाँ पे लिखते हैं i is less than three, while i is less than three फिर हम यहीं पे जे को बता देते हैं बीच में, j is equal to zero। अब यहाँ पे बताएंगे while j is less than 3, ठीक है, मतलब वाइल के बाद जे भी आ गया हमारे पास, आई के बाद फिर जे आ गया, तो सो दो वाइल लूप हम इकट्ठे नेस्टेड फॉर्म में यहाँ पे लिख रहे हैं। अब सेम वही चीज यहाँ पे अगर मैं प्रिंट लिखूं, प्रिंट के साथ ही मैं अंदर लिख सकता हूं आई कॉमा जे, ठीक है। और जाहिर बात है जब हम आई कॉमा जे लिखेंगे तो ये जो लूप है वाइल लूप, ये है जे का। अगर हम यहाँ पे जे प्लस इक्वल टू 1 नहीं लिखते तो जे ने 1 1 1 1 1 1 1 प्रिंट करते जाना है, जैसे कल हुआ था, याद है ना? अगर कल वाले लेक्चर्स की आपने प्रैक्टिस किया तो आपको याद होगा कि यहाँ पे j प्लस इक्वल टू 1 हमने क्यों लिखा है, राइट। अब ये तो हमने लिख लिया, हमने आई का भी तो लिखना है ना, तो हम यहां से वापस जाएंगे बैक स्पेस दबा के। इसी को बोलते हैं indentation, क्योंकि हमें पता है यहां पे आई की सेकंड लाइन से आई स्टार्ट होता है। अब यहां पे लिखते हैं आई प्लस इक्वल टू 1, ठीक है। ये हमने आई को पीछे क्यों लिखा है, क्योंकि वाइल की बाद में एक टैब मारने के बाद, यानी कि एक इंडेंट के बाद हमने आई लिखना था, और जे की एक इंडेंट के बाद हमने जे यहां पे लिखा है, ठीक है। समझ आ गई इस बात की, राइट। अब यहां पे एक एक्सटेंशन है जिसको मैंने आपको इंस्टॉल करवाया था, प्रिटियर, ये वाली एक्सटेंशंस। इसका काम ही ये होता है, जो चीजें एक इंडेंट के बाद आ रही हैं वो कलरफुल हो जाती हैं, ठीक है। मतलब ये, ये वाइल आ रहा है, आप देखेंगे डिफरेंट कलर्स में आ रही हैं आपको नजर चीजें। ये पहले लाइन है, ये इंडेंट फर्स्ट है, ये सेकंड indentation है। आप देखें यहाँ पे ये इसका येलो कलर है और ये दूसरे कलर्स आ रहे हैं। सो यूजुअली ये कलर्स जो हैं वो उस ऐप से भी चेंज हो सकते हैं, सॉरी एक्सटेंशन से। सो अब, अब आपको क्या लगता है कि यहाँ पे क्या प्रिंट होगा, क्योंकि हमने प्रिंट आई और जे करना है और दोनों को हम यहाँ पे इंक्रीज भी कर रहे हैं। सो इसका मतलब क्या हुआ, लेट्स पिन दिस। अब क्योंकि हमारे पास यहां से जीरो से स्टार्ट हुआ है, ठीक है, मैं पहले वाला जो है उसे कमेंट आउट कर देता हूं ताकि बाद में नीचे मसला ना करे। मैं इसको दोबारा से रन करता हूं आपको समझाने के लिए। नाउ यू विल सी कि ये मेरे पास जीरो से स्टार्ट हो रहा है। इसका मतलब है कि जीरो से स्टार्ट हुआ, फिर वन आया, फिर टू आया, तो आई का पहले आएगा जीरो, आई का पहले जीरो आ जाएगा और आई का वन आ जाएगा, फिर, फिर आई का टू आ जाएगा। क्यों? क्योंकि हमने लेस देन थ्री रखा है, लेस देन इक्वल टू थ्री नहीं है। इसी तरीके से जे का जीरो आएगा, जे का वन आएगा, जे का टू आएगा, और हमने प्रिंट करना है आई कॉमा जे। पहले इसके तीन कॉम्बिनेशन बनेंगे लाइक दिस, फिर आई के बनेंगे, अ, वन के बनेंगे तीन कॉम्बिनेशन लाइक दिस, फिर टू के बनेंगे तीन कॉम्बिनेशन लाइक दिस। तो इस तरीके से तीन कॉम्बिनेशन बन जाएंगे और इसी तरीके से नेस्टेड वाइल लूप जो है हमारे पास वो हमारे पास प्रिंट हो जाएगा। इस दैट सिंपल। अगर मैं यहाँ पे ये वाली वन को इंक्रीमेंट ना लगाता, मतलब वन के साथ उसको ऐड ना करता, तो वो इन्फिनिट लूप में चला जाता, जो कल हमने देखा भी था। मैं आपको करके दिखाता हूँ। ये मैं ये वाली जो है लाइन इसे रिमूव करता हूँ। लेट्स सी, मैंने इसे रन कर दिया, वो चेक करें, वो जीरो पे ही अटका हुआ है, अभी आगे जा ही नहीं रहा। अगर जा रहा है तो आप चेक करें, ये रुक नहीं रहा। तो ये इन्फिनिट लूप में चला गया है, उसको पता ही नहीं है कि तीन तक कैसे पहुंचना है। उसको बताने के लिए हमने उनको बोला कि हर इंस्टेंस के बाद एक ऐड करते जाओ। अगर ऐसा मसला हो जाए तो कंट्रोल सी दबा देना आपने, यहाँ पे आके, यहाँ पे आके इस टर्मिनल में आके आपने कंट्रोल सी दबा देना है, जिससे वो चीज रुक जाएगी। और अक्सर औकात लोगों के सिस्टम भी हैंग हो जाते हैं अगर ये फाइल लूप गलत लिखा हुआ हो आपने, ठीक है। तो वो कहते हैं ना कि प्रोग्रामिंग करने के साथ साथ आपको सेफ्टी मेजर्स का भी पता होना चाहिए। ठीक हो गया जी, कोई मसला मसाइल तो नहीं यहाँ तक नहीं होना चाहिए। ओके, तो ये इस तरीके से हम वाइल लूप नेस्टेड जो है उसको बना रहे हैं। हमने अब नेस्टेड वाइल लूप भी बना लिया और नेस्टेड फॉर लूप भी बना लिया। अब अगर मैंने फॉर लूप बनाना है इनसाइड वाइल लूप, क्या मजा होगा उस लूप का। लेट्स सी कैसा बनता है वो। For loop inside while loop किस तरीके से हम बनाएंगे। मैं सिंपली क्या करूंगा, यहां पे i is equal to, for example इसे मैं वन रख लेता हूं, वन से स्टार्ट करते हैं इस दफा, जीरो से नहीं करते, ठीक है। आई हमारे पास वन है, आई कोई भी एंटिटी है, कोई भी डेटा पॉइंट है। यहां पे हम लिखेंगे while i is less than four, हम फोर से ज्यादा नहीं जाते, फोर तक रखते हैं, ठीक है। And then we will say for j, अब यहां पे जे के लिए हमने फॉर लूप लगाना है इन रेंज ऑफ थ्री। रेंज जो है यहाँ पे फंक्शन है और थ्री जो है एक हमारे पास पॉइंट आ गया। अब इसके अंदर हम प्रिंट करके लिख सकते हैं आई कॉमा जे। अब आपको पता है क्योंकि हमने यहाँ पे वाइल लूप यूज किया है i is less than four, तो हमें इंक्रीमेंट लगाना पड़ेगा या हमें बताना पड़ेगा हर दफा कि कितनी चीज ऐड करनी है। वो वन भी हो सकती है, वो पॉइंट फाइव भी हो सकती है, वो पॉइंट टू भी हो सकती है, कोई भी नंबर हो सकता है, बट यूजुअली हम वन को यूज करते हैं ताकि इंक्रीमेंट वो सही तरीके से लगे। तो इसको यहाँ पे i plus equal to one हम कर देंगे। अब आपको क्या लगता है क्या यहाँ पे सीन चलेगा, कोई अंदाजन बता सकता है? फॉर जे इन रेंज थ्री हमने बोला। चलो इसे रन करके देखते हैं, क्योंकि जाहिर बात है Python से पूछ लेते हैं अभी क्या करने वाले हो। एक से स्टार्ट होना है, तीन तक जाना है, तो इसका मतलब है आई की वैल्यू एक दो तीन होगी, ऐसे ही है। आई की वैल्यू हमारे पास एक से स्टार्ट होके तीन तक जाएगी। तो मैं अगर इसको यहाँ पे लिखूं एक कोमा दो कोमा तीन, ये आई की वैल्यू हो गई, एक दो और तीन। अब हम रखते हैं अपने पास जे की वैल्यू, तो हमारे पास जे की वैल्यू क्या होगी?
जे किस, कितनी रेंज में है? तीन तक है जे, तीन तक। तो कहां से स्टार्ट हो रहा है? जीरो वन टू, ये जे की वैल्यू है हमारे पास, ठीक है। हमने बताया for J in range, range एक फंक्शन है Python का जो हम यूज करते हैं और फंक्शन भी इंशाल्लाह हम पढ़ते हैं। तो इस तरीके से हमारे पास nested loop जो है वो फॉर इनसाइड वाइल आ गया। अब आपने क्या करना है, अपने वाइल इनसाइड फॉर लूप आपने बनाना है, ठीक है। वाइल इनसाइड फॉर लूप बनता है नहीं बनता, whatever it is, while inside for loop या while loop inside for loop, ये आपने क्रिएट करना है, आपकी ये असाइनमेंट है, राइट जी, ताकि आपको पता चले किस तरीके से ये हमने जो है काम किया है। By the way it's not a difficult thing, आपने फॉर पीछे लेके जाना है आई की जगह पे और वाइल आपने जे की जगह पे लगा देना है सिंपली, ठीक है। तो इस तरीके से आपके पास जो है वो फॉर लूप बन जाएगा। अच्छा, नेस्टेड डेटा स्ट्रक्चर्स के ऊपर ये काम करते हैं। नेस्टेड डेटा स्ट्रक्चर क्या होती हैं? जिन डेटा स्ट्रक्चर्स में एक बड़ी कैटेगरी होती है और उसी कैटेगरी के अंदर छोटी कैटेगरी होती है। मैं एक मिसाल देता हूं आपको। हम कहते हैं कि हमारी पूरी क्लास में जितने भी स्टूडेंट्स हैं उन पे फॉर लूप लगा दो। मैं मिसाल देता हूं कि मुझे मेरी क्लास के अंदर जितने भी इस वक्त स्टूडेंट हैं जो इस वक्त round about if I am not wrong fifty five six के करीब हैं, जूम की बात कर रहा हूं। मैं अब एक फॉर लूप लगाता हूं सभी के नाम प्रिंट करने के लिए, ठीक है। For name in class print name, ठीक है, ये फॉर लूप लग गया। अब nested loop इसका क्या होगा, मेरे पास अगर डेटा हो कि ये फीमेल है ये मेल स्टूडेंट है, तो हम मेल और फीमेल को nested loop में लगा देंगे। समझ आई बात की? क्या आपका जेंडर जो होगा, मतलब नेम आएगा फिर उसका जेंडर आएगा कि कौन सा जेंडर है, ठीक है। और ये डेटा के अंदर से इंफॉर्मेशन उठाई जाएगी इफ और एल्स की कंडीशन लगा के, which we are going to see as a data analyst. Usually ये तब होता है जब एक ही पॉइंट के ऊपर काफी कैटेगरीज मुनहसिर कर रही हूँ, यानी कि मल्टीपल डायरेक्शन में डेटा मूव कर रहा हो। डोंट वरी अगर आपको अभी इसका कॉन्सेप्ट नहीं क्लियर हो रहा, बिकॉज वी विल, uh, सी के डेटा क्या होता है और किस तरीके से उसको हमने देखना है। By the way while loop और फॉर लूप बहुत ही कम यूज होते हैं data science में, लेकिन जहां पे होते हैं वहां पे अपना काम अच्छे तरीके से दिखाते हैं और कोडिंग को और साफ सुथरा करके आपको सामने लेके आते हैं। बहुत कम यूज होते हैं, लेकिन जहां पे होंगे वो एडवांस कोडर को शो करेंगे, ठीक है। समझ रहे हैं बात आप? कोई मसला तो नहीं ना यहाँ तक? इसी से रिलेटेड एक अगली चीज की तरफ मैं आपको लेके जाता हूं, which is called as functions. Functions का अगर आपको पता है तो प्लीज जरूर बताएं।